हेलो एवरीवन, कैसे हैं सब लोग, कैसी चल रही है पढ़ाई सबकी? बढ़िया एकदम। Okay, so my name is Sanjeev Pandey और स्वागत है आपका अपने प्यारे से चैनल में, खूबसूरत से चैनल में, jrtutorials में। तो जैसा कि आपको पता है, we have started the optics topic. Okay, optics topic, tension मत लो। सबसे पहली बात जो बोल रहे हैं बहुत लोग की इलेक्ट्रोस्टैटिक स्टार्ट करो। वंस the optics completed, हम लोग नेक्स्ट स्टार्ट करेंगे इलेक्ट्रोस्टैटिक, और हम लोग बहुत जल्दी optics खत्म कर देने वाले हैं, टेंशन मत लो। ओके, सो हम लोग ने optics स्टार्ट किया था। optics में हम लोग ने कुछ टॉपिक देख लिए थे, हम लोग ने रिफ्लेक्शन देख लिया था, रिफ्रैक्शन देख लिया था, हम लोग ने लेंस मेकर की बात कर लिया था, लेंस मेकर फॉर्मूला की बात कर लिया था, हम लोग ने थिन लेंस फॉर्मूला की बात कर लिया था। ओके, आज हम लोग बात करेंगे डिस्पर्जन ऑफ लाइट और प्रिज्म की। तो फटाफट क्या करो, बुक उठा लो, बैठ जाओ, पढ़ाई चालू कर दो। ओके, चलो, so let us start with dispersion of light. और डिस्पर्जन ऑफ लाइट मेरे ख्याल से तुम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ा है, तुम लोगों ने पढ़ा है कि भाई जब लाइट, जो व्हाइट लाइट है वो जब डिस्पर्स होती है, मतलब वो किसी रिफ्रैक्टिंग या फिर किसी भी सरफेस पे जाती है, ओके, तो वहां से वो क्या होती है, 7 कंपोनेंट में डिवाइड हो जाती है, नो, एंड that वो ऑर्डिनरी सरफेस नहीं, वो सिर्फ ज्यादा करके प्रिज्म के साथ होता है। तो अगर कहीं पे भी मैं प्रिज्म कंसीडर करूं तो प्रिज्म से लाइट क्या होती है, ये प्रिज्म मान लो, प्रिज्म से लाइट क्या होती है, यहां से मान लो तुम्हारा व्हाइट लाइट आ रहा है, अब वो व्हाइट लाइट क्या होगा, यहां से व्हाइट लाइट रिफ्रैक्ट होगा और यहां पे मेरे को उसके 7 कंपोनेंट मिलेंगे, यस और no, that is VIBGYOR, that is VIBGYOR, yes और नो। ओके, यहां पे देखेंगे तो रेड और लास्ट में देखेंगे तो ब्लू दिखेगा तुमको। ओके, अब ये क्यों होता है वो तुमको पता है, तुम लोग ने छोटे स्टैंडर्ड में पढ़ा है भाई, ज्यादा डेविएट कौन होता है, ओके, जिसका वेवलेंथ छोटा होता है वो ज्यादा डेविएट होता है, जिसका वेवलेंथ बहुत बड़ा होता है, जैसे रेड, रेड का वेवलेंथ बड़ा है तो वो ज्यादा डेविएट नहीं होता है। ओके, तो आज हमको यही सब डिस्कस करना है। आज हमको डिस्कस करना है कि what is angle of deviation, आज हमको डिस्कस करना है what is angle of emergent, what is the relation between angle of deviation, angle of emergent and angle of incident. Okay, तो उससे पहले हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि what is prism. भाई प्रिज्म क्या होता है जरा देखो तो, अगर हम लोग देखने जाए तो प्रिज्म क्या है, so this is nothing but एक बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ प्रिज्म। अगर प्रिज्म पे देखोगे तो प्रिज्म पे तीन कौन से सरफेस होते हैं, उसके पास तीन रेक्टेंगुलर सरफेस और दो क्या होते हैं उसके पास ट्रायंगुलर सरफेस। ये एक तरह का शेप है, एक तरह का 3D shape है, it is not a pyramid. Okay, बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि प्रिज्म और पिरामिड सेम है। ना ना ना, देखो पिरामिड में क्या होता है, पिरामिड में चार ट्रायंगल और एक स्क्वायर होता है नीचे, एक बेस होता है, रेक्टेंगल या स्क्वायर बोल लो। बट प्रिज्म में क्या होता है, प्रिज्म में तीन स्क्वायर देख लो और तीन रेक्टेंगल होते हैं। ये एक रेक्टेंगल, यहां पे अगर देखने जाओ तो ये एक रेक्टेंगल, और देखने जाओ तो ये एक रेक्टेंगल, नीचे वाला एक रेक्टेंगल, ओके, ये वाला, ये पूरा वाला एक रेक्टेंगल, ओके, तो ये पूरा वाला एक रेक्टेंगल। और ट्रायंगल देखने जाओ तो ये सामने वाला और इसके पीछे वाला एक ट्रायंगल। तो this is nothing but a prism, this is nothing but a prism. अब क्या होता है, अब लाइट क्या होती है, लाइट एंटर होती है, कहां से एंटर होती है लाइट, लाइट एंटर होती है यहां से, यहां से लाइट एंटर होगी, मान लो let us से ऐसा, ये लाइट एंटर हुई, यहाँ पे क्या होगी, यहाँ पे बेंड होगी क्योंकि मीडियम चेंज हो रहा है, और वापस यहाँ पे एक और बार बेंड होगी क्योंकि मीडियम वापस चेंज हो रहा है। मतलब यहाँ पे हमको दो चीजें देखने मिलेगी। यहाँ पे हमको सबसे पहला ये this is called as angle of incident, और यहाँ पे अगर मैं नॉर्मल बनाऊं तो इसको बोलते हैं एंगल ऑफ इमरजेंट। ओके, तो एंगल ऑफ इमरजेंट क्या होता है, एंगल ऑफ इंसिडेंट क्या होता है, इसके अंदर दो रिफ्रैक्टिंग एंगल होते हैं, ये एक होता है एंगल R1 और ये एक होता है एंगल R2। तो ये सारा चीज आज हम लोग डिटेल में बात करने वाले हैं। ओके, सो फटाक से बैठ जाओ, जैसे मैंने बताया कि बुक और पेन लेके बैठ जाओ। तो अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला चीज हम लोग देखने वाले हैं relation between all the angles involved in prism. तो पहले प्रिज्म की बात करेंगे। अगर हम लोग प्रिज्म बनाए तो देखो प्रिज्म कैसे होगा। मैं प्रिज्म का खाली सामने वाला पार्ट बना रहा हूं, खाली सामने वाला, याद रखना। ओके, अब यहां पे देखो, तो यहां से एक लाइट आएगी, let's say उसको येलो कलर में रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहां से एक लाइट आई, अब यहां पे बेंड होगी, यहां से वापस बेंड होगी। अब यहां पे नॉर्मल भी बनेगा, यस और no. So let us consider this is normal and this is normal, ये नॉर्मल यहां पे इंटरसेक्ट हो रहे हैं। तो अब यहां पे इसका नेमिंग कर दो फटाफट, देखो क्या क्या होगा, ध्यान से समझने की कोशिश करो। ये जो पार्ट बनेगा this is called आई, मतलब एंगल ऑफ इंसिडेंट, जो कि हमको पता है। ये जो बनेगा that is R1, मतलब फर्स्ट रिफ्रैक्टिंग एंगल। यहां पे जो बनेगा that is R2, मतलब सेकेंड रिफ्रैक्टिंग एंगल। ये क्या हो जाएगा मेरा E, which is called as angle of emergent. इसको बोलते हैं इंसिडेंट रे, इंसिडेंट रे, और इसको बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं इमरजेंट, इसलिए इसको बोलते हैं एंगल ऑफ इमरजेंस। ओके, अब यहां पे क्या हो रहा है, अगर यहां पे हम लोग ध्यान देंगे, यहां पे अगर हम लोग ध्यान देंगे तो कैसे एंगल डेविएट हो रहा है उसको समझने की कोशिश करो। देखो यहां पे अगर हम लोग देखेंगे तो ये रे एक्चुअली में ऐसा जा रहा था, बराबर, ये रे एक्चुअली में ऐसा जा रहा था, बट यहां पे इमरजेंट ऐसा हुआ, मतलब ये एक्चुअल में कितना बेंड हुआ, that is called angle of deviation. ये जो पार्ट है ना, this is called angle of deviation. ये जो पार्ट है this is called angle of deviation, जिसको हम लोग डेल से बोलते हैं, angle of deviation, angle of that is del, that is del. Clear? और आज हमको यही देखना है कि what is the relation between, what is the relation between del I E and this is nothing but, ये सबको पता है, that is called prism angle. ये क्या होता है, ए होता है, which is nothing but a prism angle, ये सबको पता है। ओके, तो इनके बीच में मेरे को रिलेशन लाना है, तो क्या करते हैं, सबसे पहले इसको थोड़ा सा साइड कर देते हैं पूरा का पूरा डायग्राम। ओके, अब ध्यान से समझने की कोशिश करते हैं। देखो मान लो यहां पे बहुत सिंपल बेसिक मैथमेटिक्स यूज होने वाला है, तो बेसिक मैथमेटिक्स पता होना चाहिए। मैंने हर बार बोला है कि अगर फिजिक्स पढ़ रहे हो तो बेसिक मैथमेटिक्स पता होना चाहिए। सो मान लो कि इसको ले लेते हैं P, इसको ले लेते हैं Q, इसको ले लेते हैं R, इसको ले लेते हैं S, ऐसा मान लेते हैं P Q R S।
तो अगर तुम लोग देखोगे तो PQRS is a cyclic quadrilateral, वो एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है। हमको कहीं पे प्रूफ नहीं करना है कि वो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, हमको पता है ऑलरेडी कि PQRS जो बनेगा वो एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल मिलेगा। तो PQRS is a cyclic quadrilateral. Okay, मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख देता हूं। अब साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल पे हमको पता है, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल में एक बेसिक चीज आपको अपना है कि जो अपोजिट साइड के एंगल होते हैं ना, वो अपोजिट साइड के एंगल को ऐड करोगे, सम करोगे तो क्या निकलता है, निकलता है 180। यस और नो? तो दोनों को ऐड करोगे तो मैं बोल सकता हूं एंगल ए, या फिर अगर मात्र खाली ए लिखना है तो ए भी लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। मान लो ए प्लस कौन सा एंगल, अपोजिट उसके कौन सा एंगल, देखो QRS, nothing but क्या हो जाएगा एंगल QRS। इन दोनों को प्लस कर दोगे तो 180 आ जाएगा। क्यों 180 आएगा? क्योंकि हमको पता है कि साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है और साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल के जो अपोजिट साइड होते हैं वो क्या होते हैं, वो 180 होते हैं। हाँ या ना, ये चीज पता है हमको। चलो नेक्स्ट, अगले आगे आ जाओ। अब ये वाला ट्रायंगल अज्यूम कर लो, in a triangle देखो कौन सा, QRS वाला। तो QRS अगर तुम लोग ट्रायंगल अज्यूम कर लोगे तो देखो क्या मिलेगा भाई, तीनों ट्रायंगल, एक ट्रायंगल के तीनों एंगल को ऐड करके क्या मिलता है, 180 मिलता है। तो यहां पे देखो कौन कौन से तीन एंगल हैं, R1 है प्लस R2 है प्लस एंगल QRS है, यस और नो, इसके अंदर भी QRS है, एंगल QRS, ये वाला एंगल, बात समझ रहा है, ये वाला एंगल, यस और नो। ओके, तो देखो क्या मिलेगा, क्या मिलेगा मेरे को, R1 plus R2 plus QRS बराबर हो जाएगा 180। क्यों 180 होगा सबको पता है, क्योंकि एक ट्रायंगल है, एक ट्रायंगल के तीनों एंगल को ऐड करोगे तो आंसर क्या बनेगा, 180 बनेगा। बढ़िया, ओके। अब इसका देखो RHS दोनों का सेम है, 180 180, तो मेरे ख्याल से LHS भी सेम हो जाएंगे। तो LHS same करोगे तो क्या मिलेगा, A plus angle QRS बराबर हो जाएगा R1 plus R2 plus angle QRS। हाँ या ना, यहां पे QRS QRS get cancel, मेरे को क्या मिलेगा देखो जरा, R1 plus R2 is equals to A। ये एक रिलेशन आ गया, बहुत महत्वपूर्ण रिलेशन है, यस और no, R1 plus R2 is equals to A। Clear बात समझ में आ गई एवरीवन, पक्का ये चीज समझ में आ गया सबको? ओके, ये चीज समझ में आ गया तो आगे की कहानी बहुत सिंपल है। आगे हम लोग ट्रायंगल यूज करने वाले हैं और ट्रायंगल में हम लोग लगाने वाले हैं एक्सटीरियर एंगल थियरम। और मैंने ऑलरेडी तुमको इसके पहले एक्सटीरियर एंगल थियरम बता दिया है, जब हम लोग ये कर रहे थे, कौन सा रिलेशन कर रहे थे ना, इसका लेंस मेकर के पहले जो रिलेशन किया था हम लोग ने, refraction through a spherical, spherical क्या था, refraction through a spherical curve surface. Okay, उसमें हम लोग ने ये रिलेशन यूज किया था, exterior angle property of triangle. तो यहां पे अगर हम लोग देखने जाए, यहां पे अगर हम लोग देखने जाए तो क्या मिलेगा देखो जरा, बेसिक चीजें हैं, ध्यान से समझने की कोशिश करो इसको। तो देखो जरा, ये पूरा का पूरा एंगल आई है, ये पूरा का पूरा एंगल क्या है, R1 है। तो मैं बोल सकता हूं ये एंगल क्या रहेगा, देखो जरा, ये एंगल रहेगा मेरा I minus R1। ये सुनो, देखो ये पूरा का पूरा, ये पूरा का पूरा I है, इसमें से ये पूरा का पूरा क्या होगा, पूरा I होगा, बट ये कितना है, ये R1 है, तो ये कितना होगा, I minus R1। हाँ या ना, बात समझा? वापस एक बार देखो जरा, ये चीज समझो, ये चीज समझ गया तो कहानी खत्म। ये ऐसा एंगल है, ये पूरा का पूरा आई, तो ये भी पूरा का पूरा आई होगा क्योंकि वर्टिकल अपोजिट एंगल है, बट उसमें से ये कितना है, ये है R1, तो ये जो बचा हुआ होगा ये कितना होगा, ये होगा I minus R1, हाँ या ना, समझ में आया एवरीवन पक्का? तो यहां पे ये हो गया I minus R1, ये वाला क्या हो जाएगा देखो जरा, ये हो जाएगा E minus R2, तो ये हो जाएगा E minus R2, बराबर। सो देखो जरा क्या मिलेगा मेरे को यहाँ पे, ये दोनों एंगल को ऐड करके मेरे को डेल मिलेगा कि नहीं, ये दोनों एंगल को ऐड करके मेरे को डेल मिलेगा, तो क्या मिलेगा मेरे को, therefore I minus R1 plus E minus R2, ये दोनों को ऐड करके मेरे को डेल मिलेगा। एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी ये वाला ट्रायंगल में, ये वाले ट्रायंगल में चाहिए तो ये वाला ट्रायंगल अलग से बना देता हूं। यहाँ पे देखो ये तुम्हारा डेल हो गया, ये वाला एंगल हो गया तुम्हारा I minus R1 और ये वाला ट्रायंगल हो गया तुम्हारा E minus R2, बराबर। तो यहां पे ये प्रॉपर्टी लग गया। अब देखो जरा R1 R2 को साथ में रख दो, क्या मिलेगा, so I plus E minus R1 minus R2 is equals to del, हाँ या ना। अब माइनस R1 minus R2 में से माइनस कॉमन ले लो, क्या मिलेगा, I plus E minus बाहर ले लिया R1 minus sorry R1 plus R2, क्योंकि माइनस बाहर आ गया, is equals to del, हाँ या ना। अब what is R1 plus R2, यहाँ पे हम लोग ने कैलकुलेट किया है भाई R1 plus R2 is nothing but A, तो यहाँ पे क्या करो, A को चिपका दो, जैसे ही A को चिपकाओगे क्या मिलेगा, I plus E minus A is equals to del. ये माइनस A को उस तरफ लेके चले जाओ, क्या मिलेगा, I plus E is equals to क्या मिलेगा, डेल प्लस A, हाँ या ना। This is nothing but a relation between all the angles, all important angle का रिलेशन है ये। ये तुमको एंगल ऑफ इंसिडेंट देगा, ये तुमको एंगल ऑफ इमर्जेंट देगा, ये तुमको एंगल ऑफ प्रिज्म देगा और ये तुमको डेविएशन का एंगल भी देगा। मतलब ये एक रिलेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, that is I plus E is equals to del plus A, और ये लगभग हमेशा ट्रू होता है, याद रखना, ये लगभग हमेशा ट्रू होता है। क्लियर, बात समझ में आ गई? ओके, इसके बाद हमको डिस्कस करना है प्रिज्म फॉर्मूला, और प्रिज्म फॉर्मूला डिस्कस करने के लिए हमको सबसे पहले एक कंडीशन जाना पड़ेगा, that is called as minimum deviation. So बात करने वाले हम लोग मिनिमम डेविएशन की, what is minimum deviation. Okay, so क्या देखा गया कि अगर मान लो कि मैं एंगल ऑफ प्रिज्म कांस्टेंट रखता हूं, तो एंगल ऑफ प्रिज्म अगर कांस्टेंट है तो मिनिमम डेविएशन क्या होता है। देखो यहां पे ना ऐसा देखा गया कि एक डेल के लिए दो वैल्यू मिल रहा है, मतलब एक एंगल ऑफ इंसिडेंट मिल रहा है और एक एंगल ऑफ इमर्जेंट मिल रहा है। मान लो कि यहां पे प्रिज्म है, मान लो कि यहां पे क्या मिल रहा है, 70 मिल रहा है मेरे को एंगल ऑफ इंसिडेंट, और यहां पे मिल रहा है मेरे को 13। तो जब एंगल ऑफ इंसिडेंट 13 होगा तो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन क्या हो जाएगा, 70। मतलब वो अपने एक दूसरे को एक्सचेंज कर रहे हैं। जब कोई भी चीज एक दूसरे को एक्सचेंज करता है तो एक ऐसा पॉइंट आता है जहां पे वो दोनों सेम होते हैं। मान लो एक वैल्यू कम हो रही है, और एक वैल्यू बढ़ रही है, एक वैल्यू कम हो रही है, एक वैल्यू बढ़ रही है, एक वैल्यू कम हो रही है, एक वैल्यू, तो कोई तो एक ऐसा टाइम आएगा ना जिस टाइम पे वो दोनों वैल्यू क्या होंगे, एक दूसरे से सेम होंगे, वापस कम ज्यादा होना चालू हो जाएंगे, बट कोई तो एक ऐसा टाइम आएगा ना जहां पे वो दोनों सेम होंगे। That is nothing but this, this is called minimum deviation. मान लो कि यहां पे मैं डेविएशन कम करना चालू करूं, यहां पे अगर मैं डेविएशन कम करना चालू करूं तो डेविएशन कम हो रहा है, डेविएशन कम हो रहा है। देखो यहां पे भी मेरे को दो एंगल मिलेंगे, एक आई मिलेगा और एक ई मिलेगा। हर एक पे, हर एक पे, हर एक डेल पे मेरे को <coughs> दो, सॉरी एवरीवन, ओके, हर एक अगर डेल की बात करें तो हर एक डेल पे दो वैल्यू मिलने वाला है, that is I और ई। तो आई और ई मिलेगा मेरे को, ओके। बस जैसे मैं कम करते जाऊंगा, कम करते जाऊंगा, देखो दोनों कम हो रहे, दोनों कम हो रहे, दोनों कम हो रहे। अब एक ऐसा डेल आएगा जहां पे मेरा आई बराबर होगा ई से, that deviation is called as minimum deviation. तो ऑलवेज रिमेंबर कि मिनिमम डेविएशन का कंडीशन क्या होता है। मिनिमम डेविएशन का कंडीशन होता है जब एंगल ऑफ इंसिडेंट बराबर हो जाए एंगल ऑफ इमरजेंट से। जब एंगल ऑफ इंसिडेंट बराबर हो जाए एंगल ऑफ इमरजेंट से, उस टाइम तुमको जो डेविएशन मिलेगा that will be a minimum deviation. तो यहीं पे हम लोग बात करेंगे प्रिज्म फॉर्मूला की। तो क्या होता है प्रिज्म फॉर्मूला? तो सबसे पहले मिनिमम डेविएशन देख लेते हैं। मिनिमम डेविएशन क्या मिलेगा? सो ऑलरेडी मेरे पास एक फॉर्मूला है जो हमको पता है, ऑलरेडी हम लोग ने एक फॉर्मूला यहां पे डिस्कस कर लिया है। This is nothing but ये, that is I plus E is equals to del plus A. Okay, दिमाग में बैठा लो, I plus E is equals to del plus A, I is equals to I plus E is equals to del plus A. अब क्या करना है तुमको, यही फॉर्मूला इस्तेमाल करना है। तो यहां पे अगर मैं लगाऊंगा I plus E is equals to del plus A, हाँ या ना? तो अगर आई और ई दोनों सेम हो गए तो क्या मैं लिख सकता हूं यहां पे 2i, हाँ या ना? और यहां पे अगर 2i लिख दूंगा तो del become del minimum plus A. तो यहां से देखो, यहां से आई क्या मिलेगा, यहां से मेरे को आई मिलेगा that is del M plus A by 2, हाँ या ना? आर कैसे मिलेगा? तो जब कभी भी मिनिमम डेविएशन होगा, जब कभी भी मिनिमम डेविएशन होगा, मिनिमम डेविएशन का कंडीशन मैंने बताया है क्या होगा, चाहिए तो यहां पे लिख लो, बाजू में लिख लो मिनिमम डेविएशन के लिए कंडीशन। मिनिमम कब होगा? जब आई बराबर होगा ई से और R1 बराबर हो जाएगा R2 से। अब R1 और R2 दोनों बराबर हो गए तो यहां पे देखो, अगर यहां पे R1 R2 दोनों बराबर हो गए तो मैं लिख सकता हूं ना भाई 2R, R1 plus R2 nothing but 2R। तो यहां पे मेरे को क्या मिलेगा, यहां पे मेरे को एक और चीज मिलेगा, that is 2R is equals to A। तो यहां से R क्या मिल जाएगा, R मिल जाएगा मेरे को A by 2। अब ये दोनों फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है। यहां से मेरे को I मिल गया, मतलब एंगल ऑफ इंसिडेंट मिल गया, और यहां से मेरे को एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन मिल गया। अब यूज करो स्नेल्स लॉ। स्नेल्स लॉ क्या बोलता है भाई? By Snell's law तो refractive index of that prism, refractive index of that prism, ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है प्रिज्म का, जो कि बराबर हो जाएगा sine i by sine r से, हाँ या ना। But what is I? I is nothing but del m plus a by 2। Substitute क्या मिलेगा? So therefore n is equals to sine del m plus a by 2, हाँ या ना, whole divide by sine r। What is sine r? Nothing but a by 2। तो यहां पे आ जाएगा a by 2, and this is nothing but a prism formula, and this is nothing but a prism formula. ये है prism formula. Refractive index of a prism, refractive index of a prism is equals to sine in bracket del m plus a by 2 divide by sine a by 2। Okay, बात समझ में आई एवरीवन? पक्का? ओके, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। मतलब अगर कहीं से भी तुमको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पता होगा प्रिज्म का, तो तुम लोग, और प्रिज्म का अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पता है, और अगर तुमको प्रिज्म का ये पता है, एंगल ऑफ प्रिज्म पता है, जो कि तुमको पता ही रहेगा भाई, तुम जो प्रिज्म चूज करोगे उसका एंगल तो तुमको पता ही रहेगा ना कि कितना एंगल है। अगर वो दोनों चीज तुमको पता है तो you can calculate the minimum deviation, तुम वहां से मिनिमम डेविएशन कैलकुलेट कर सकते हो। क्लियर? बात समझ में आ गई एवरीवन? पक्का? ओके, इसके बाद एक और फॉर्मूला है that is called thin lens, ये थिन प्रिज्म फॉर्मूला। अब थिन प्रिज्म फॉर्मूला हमेशा ट्रू नहीं होता, ये ऑलवेज ट्रू होता है। थिन प्रिज्म फॉर्मूला कब ट्रू होता है? थिन प्रिज्म फॉर्मूला ट्रू होता है, that is thin prism formula. Thin prism formula तभी ट्रू होगा, याद रखना, जब तुम्हारा prism angle is less than 10 degree Celsius. अगर तुम्हारा prism angle less than 10 degree नहीं है तो you can not use thin prism formula. So this is nothing but a condition, ये एक तरह का कंडीशन है, ये एक्चुअल नहीं है, याद रखना, ये हमेशा ट्रू है। अगर बात करोगे ये तो ये हमेशा ट्रू है, बट अगर बात करोगे इस चीज की तो ये हमेशा ट्रू नहीं होगा। ये तभी ट्रू होगा जब a is less than theta. और मुझे पता है when angle is very small, भाई एंगल is मतलब a बहुत 10 से छोटा, मतलब प्रिज्म एकदम ऐसा हो जाएगा, एकदम चिपक जाएगा प्रिज्म तुम्हारा। अब एकदम चिपक गया प्रिज्म तो इसका मतलब यह है कि सारे के सारे एंगल छोटे हो जाएंगे। And angle is very small, जब एंगल बहुत छोटा होता है तो तुमको पता है क्या होता है, साइन थीटा बिकम क्या हो जाता है, थीटा, हाँ या ना, साइन थीटा क्या ही हो जाता है, थीटा हो जाता है। तो जरा ध्यान से देखो इस चीज को, ये क्या है, sine del m plus a by 2, तो ये हो गया साइन, ये हो गया पूरा थीटा, तो sine theta become theta only. तो यहां पे मेरे को क्या मिलेगा, यहां पे मेरे को मिलेगा that is क्या मिलेगा, n is equals to sine हट जाएगा ना, चाहिए तो यहां पे लिख देता हूं, यहां पे प्रिज्म फॉर्मूला क्या है, sine del m plus a by 2 whole divide by sine a by 2, ये है तुम्हारा prism formula. But sine theta become theta, तो ये पूरा का पूरा हट जाएगा, क्या मिलेगा तुमको, n is equals to del m plus a by 2 whole divide by a by 2। देखो 2 2 कैंसिल, a इधर चला जाएगा, that is N A is equals to del M plus a, yes और नो। अब यहां पे a आ जाएगा, क्या मिलेगा, N A minus a is equals to del M। लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये मिनिमम डेविएशन हर बार कंपलसरी नहीं होगा। तो यहां से a common ले लो, a common ले लो, क्या मिलेगा, n minus 1 in bracket a, और यहां पे आ जाएगा del, and this is nothing but a thin prism formula. इसको क्या बोलते हैं, थिन प्रिज्म फॉर्मूला। और ये हमेशा ट्रू नहीं होता, ये हमेशा ट्रू नहीं होता, याद रखना। ये तभी ट्रू होगा जब तुम्हारा एंगल कितना होगा, जो तुम्हारा प्रिज्म एंगल होगा वो लेस देन 10 होगा। क्या होगा, लेस देन 10 होगा, तभी ये ट्रू होगा, तभी तुम ये इस्तेमाल कर सकते हो, नहीं तो तुम ये इस्तेमाल नहीं कर सकते, याद रखना। Deviation is equals to a in bracket n minus 1, इसको चाहिए था ऐसा ही लिख दो, del is equals to a in bracket n minus 1, दोनों सेम चीज है, दोनों सेम चीज है। क्लियर बात समझ में आ गया एवरीवन? पक्का समझ में आया थिन प्रिज्म फॉर्मूला? समझ में आया प्रिज्म फॉर्मूला एवरीवन? ओके, समझ में आया प्रिज्म क्या होता है? ओके, नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग स्टार्ट करेंगे हमारा ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट, ओके, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट क्या होता है तुम्हारा माइक्रोस्कोप, क्या होता है तुम्हारा टेलीस्कोप, क्या होता है कंपाउंड माइक्रोस्कोप, क्या होता है सिंपल माइक्रोस्कोप, वो सारा चीज हम लोग डिस्कस करेंगे, वो डिस्कस करेंगे हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में। ओके, तो अगर तुम लोग ने यहां तक वीडियो देखा है तो ऑब्वियसली तुमको वीडियो को लाइक करना है। अगर तुम लोग चैनल पर फर्स्ट टाइम हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना है, याद रखना, ओके, क्योंकि बहुत जबरदस्त कॉन्टेंट आने वाला है यहाँ पे। ओके, क्लियर? चलो, अगर कुछ भी डाउट है तो तुमको पता है कि कमेंट सेक्शन है। अगर उसके अलावा भी कुछ डाउट है तो तुम लोग मेरे को इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो, इंस्टाग्राम का आईडी ऑलरेडी तुम्हारे पास है। ओके, चलो, तो आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। आज के लिए बस इतना ही, that's it for today, thank you so much.